दोस्तों बिग बॉस के घर के अंदर अब जो है फर्स्ट फिनाले की पूरी तरीके से तयारी हो चुकी है और वीकेंड का वार के अंदर सभी लड़कों को अपने कनेक्शन बताने होंगे साथी साथ आपको बताने वाले है कि सिधार्त शुकला के सामने धरम संकट खड़ा होने वाला है घर के अंदर उनके कनेक्शन दो लड़ियों के साथ बहुत अच्छे है पहली तो है आरती और दूसरी है सेनास गिल जहां आरती के साथ उनके कनेक्शन सिरुवात से अच्छी रहे है और आरती और उनके बीच कभी कोई मतबेद नहीं रहा वहीं सेनास गिल के साथ भी कुछ ऐसा ही है सेनास गिल के साथ भी उनका कोई मतबेद नहीं रहा जहां पर एक दूसरे के साथ अच्छा बॉंड शेर करते हुए नजर आते हैं सिधार तशुकला और सेनाजगिल वहीं अगर सेनाजगिल और सिधार शुकला के बॉंड के अगर बात करें तो इन दोनों के बॉंड घर में आने के बाद बहुत ज़ादा सुधरा है और साथी साथ इन दोनों को कई बार ये भी कहते हुए नजर आया गया है कि ये दोनों एक दूसरे को काफी हद तक सेम समझते हैं और एक तरीके से ही रियाट करते हैं वहीं आरती सिंग के अगर बात करें तो इनकी काफी पुरानी दोस्ती भी है आरती सिंग घर्स के बाहर से ही सिदार शुकला को जानती है और इससे पहले इन दोनों के रियूमर्स भी उड़े थे कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ लव एंगल जरूर है हाला कि घर के अंदर ऐसा कुछ देखा नहीं गया लेकिन सिदार शुकला के सामने आच बड़ी संकट खड़ी होने वाली है वहीं घर के अंदर सिदार शुकला के अलावा आसिम रियास भी है जिनके कनेक्शन इन दोनों ही लड़कियों से अच्छे है यानि कि घर के अंदर ये दोनों ही लड़किया आज सेफ होने के पूरे के पूरे चांसेस है क्योंकि इस बार का जो गेम है वो connections का game है सलमान खान ने शुरुवात में ही का था कि घर के अंदर connection बनाओ अगर connection नहीं तो आप फिनाले के आगे भी नहीं और अब connection जिन लोगों के बने हैं वो तो फिनाले में पहुँच गए हम बात कर रहे हैं पारस और माहिरा की चाहे माहिरा टॉप 6 में हो या ना हो लेकिन फिर भी वो फिनाले में जा चुकी है अब घर के अंदर बची हैं तीन लड़किया जो की हैं देबुलीना, रश्मी और शेफाली इन तीनों का ही कोई connection नहीं बना हाला कि शेफाली का connection सिदारत दे थे लेकिन वो एविक्ट हो गये अब घर के अंदर कौन किसे चूस करेगा सिदार शुकला किसे चूस करेंगे और आसिम रियास किसे चूस करेंगे कमेंट करके अपनी रायस ज़रूर बताएं सब कि यहीं मिलती है आपको बिग बॉस से जुड़ी हर खबर सबसे पहले